हेलो एवरीवन, आप सभी का फिर से मेरे चैनल पर स्वागत है। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा class 10 thels pramey का theorem 1 और theorem 2। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है एग्जाम के लेवल से, क्योंकि आप किसी भी बोर्ड से तैयारी करते हैं तो thels pramey का थ्योरम आपको पढ़ना ही पड़ेगा। thels pramey का theorem 1 और theorem 2 कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है। ये 5 नंबर का सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होता है, इसलिए आपको इसको बढ़िया से वॉच करना है। बीच में मैं अपना व्हाट्सअप नंबर दे दिया हूँ, उस पर आप मैसेज करेंगे, अपना नाम टाइप करेंगे तो आपको जो है पीडीएफ मिल जाएगा। लेकिन वही नाम आपको जो इस वीडियो के नीचे कमेंट करना पड़ेगा, उसके बाद आपको जो है पीडीएफ भी दे दिया जाएगा। यहाँ पर देख रहे हैं कि लैपटॉप की स्क्रीन पर इसको टाइप किया हूँ, बहुत ईजी तरीके से समझाया हूँ। और आप चाहते हैं कि इस वीडियो के माध्यम से और भी लोगों के साथ हम जो है कांटेक्ट करें तो आप व्हाट्सएप से जुड़ जाइए। इसके साथ जो है हम आपसे व्हाट्सएप में जुड़े रहेंगे, आपके साथ जो कोई भी प्रॉब्लम होगा तो हम उसका सोल्यूशन करेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, ले चलते हैं लैपटॉप के स्क्रीन पर।
तो देखिए हम आ गए लैपटॉप के स्क्रीन पर, यहाँ से हम आपको बताएंगे thels pramey क्या होता है, thels pramey को सिद्ध करना है। thels pramey का theorem 1 है, जैसे कि आप यहाँ पर देख रहे हैं कि यदि किसी त्रिभुज की एक भुजा के समांतर अन्य दो भुजाओं को भिन्न भिन्न बिंदुओं पर प्रतिच्छेद करने के लिए एक रेखा खींची जाए तो अन्य दो भुजाएं एक ही अनुपात में विभाजित हो जाती हैं। यह thels pramey का theorem 1। इसका विलोम भी, इसको हम सिद्ध कर दिए, उसका विलोम जो है आप देखते हैं यहाँ पर, यदि कोई रेखा किसी त्रिभुज की दो भुजाओं को समान अनुपात में विभाजित करती हो तो यह रेखा तीसरी भुजा के समांतर होती है, इसका विलोम है। दोनों दोनों क्वेश्चन जो है, दोनों जो थ्योरम है उसको मैं बढ़िया तरीके से डिफाइन किया हूँ, समझाया हूँ। तो आपको इस वीडियो को अंत तक देखना है। बीच में मैं अपना व्हाट्सअप नंबर दे दूंगा, आप अंत तक देखेंगे तो आपको व्हाट्सअप नंबर भी मिल जाएगा। सबसे पहले हम यहाँ thels pramey का यहाँ जो देखते हैं कि ये है हमारा thels pramey का त्रिभुज है, इसी में हमको इसको सिद्ध करना है। thels pramey का यहाँ पर देख रहे हैं, तो चलिए हम यहाँ से शुरू करते हैं thels pramey के थ्योरम को। सबसे पहले आपको यहाँ देखना है कि thels pramey का कथन, कथन क्या है, यदि किसी त्रिभुज की एक भुजा के समांतर अन्य दो भुजाओं को भिन्न भिन्न बिंदुओं पर या अलग अलग बिंदुओं पर प्रतिच्छेद करने के लिए एक रेखा खींची जाए तो अन्य दो भुजाओं दो भुजाएं एक ही अनुपात में विभाजित हो जाती है। ये thels pramey का theorem 1 है, कथन है। ये क्वेश्चन जो है आपको एग्जाम में दिया रहेगा, यही चीज आपको एग्जाम में देगा और उसके बाद से आपको पूरा चीज आपको प्रूव करना रहेगा। 5 नंबर में पूछता है, बहुत इजी तरीके से, आप कोई भी बोर्ड की तैयारी करते हैं इसे कोई महीना नहीं है, लेकिन पूछता जरूर है, ठीक है। सब में हिंदी मीडियम वाले जो भी बच्चे हैं जो तैयारी करते हैं हिंदी मीडियम से, उसके लिए काफी इंपॉर्टेंट है और इसी तरीके से पूछता भी, इसी तरह से आपको लिख देना है, 5 नंबर आपका आ जाएगा। तो ये हमारा फिगर है, ठीक है। सबसे पहले हमको ये देख लेना है, ये फिगर हमारा है, ठीक है। फिगर में आपको सबसे पहले ए बी सी एक त्रिभुज बनाना है, जैसा कि हम यहाँ पर ड्रॉ करने के लिए ले लेते हैं, आपको बढ़िया तरीके से ड्रॉ करके समझा दूंगा, ठीक है। तो चलिए हम पीला कलर ले लेते हैं। चलिए इसके देखिए, सबसे पहले आपको क्या करना है कि ए बी सी एक त्रिभुज पाड़ना है बढ़िया से, ठीक है। इस तरह से आपको ए बी सी त्रिभुज बना लेना है, ठीक है। उसके बाद हमको जो है बीच में डी जो है एक, एक तरह से खींचना है, ठीक है। तो यहाँ पर लिखेंगे दिया हुआ है कि त्रिभुज एबीसी में डीई जो है समांतर है बीसी का, ये आपको क्वेश्चन में दिया हुआ है, तथा डीई जो है भुजाओं एबी और एसी को क्रमशः डीई और ई पर काटती है, ठीक है। इस तरह से हम क्या करेंगे, भुजा जो है डीई मतलब इस तरह से हम एक बारी जो है इसको काट लेंगे और एक बारी इस तरह से हम इसको काट लेंगे, ठीक है। उसके बाद ये रचना में होता है, ये जो एक्चुअली ऊपर में दोनों टाइप का रचना होता है, ये भी रचना ही एक तरह से, ये भी रचना ही है।
ठीक है। तो सिद्ध क्या करना है, एडी बटे डीबी बराबर में एई बटे ईसी, ये हमको theorem 1 में सिद्ध करना है। thels pramey का theorem 1 है जो हमको सिद्ध करने के लिए कहा था। रचना में देखिए बीई और सीडी को मिलाया तथा डीजी लंब है एसी और ईएफ लंब है एबी, यानी जो हम रचना किए हुए हैं, ठीक है ना, कि बीई और सीडी को मिलाया, तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि बीई और सीडी को मिलाया और इसी तरह से हम आगे भी किए हैं डीजी और ईएफ को, एफई को मिलाया, इस तरह से मिलाया कि ये लंब हो गया। क्या लंब हो गया, तो डीजी जो है लंब हो जाएगा, डीजी जो है ये तो देख रहे हैं डीजी ये लंब हो जाएगा एसी पर, उसी तरह से एफई जो है लंब हो जाएगा एबी पर, ठीक है। तो इस तरह से हम कर दिए एफई ईएफ। अब यहाँ से उत्पत्ति लिखना है त्रिभुज एडीई और त्रिभुज डीबीई में। अभी देख लीजिए सबसे पहले हमें त्रिभुज एडीई में जाना है, तो हम यहाँ से कलर चेंज करके आपको बढ़िया से बता देते ताकि आप लोग बढ़िया समझ जाए। तो चलिए हम यहाँ से कलर चेंज कर लिए हैं। अब देखिए यहाँ पर सबसे पहले क्या कर रहा है कि हमको चलना है त्रिभुज एडीई में और डीबीई में, यानी कि एडीई। तो सबसे पहले हम एडीई देख लीजिए कहाँ पर है, एडीई हमारा एक त्रिभुज यहाँ पर है और उसी तरह से डीबीई त्रिभुज हमारा एक तरह से यहाँ पर है, यानी इस दोनों त्रिभुज में हम एक बार चलेंगे, ठीक है। तो चलिए हम चलते हैं। तो त्रिभुज का क्षेत्रफल जो होता है आप जानते हैं एक बटे दो गुने आधार गुने ऊंचाई होता है। उसी तरह से त्रिभुज एडीई का अगर हम क्षेत्रफल करेंगे तो एक बटे दो गुने आधार हो जाएगा एडी और ऊंचाई हो जाएगा हमारा यहाँ पर आप देख सकते हैं ई एफ, ठीक है ना, ई एफ हमारा ये ऊंचाई हो जाता है, ठीक है, ई एफ हमारा ऊंचाई हो जाता है। उसी तरह से हम यहाँ पर ई एफ रख दिए। उसी तरह से हम डीबीई का क्षेत्रफल निकालेंगे तो एक बटे दो गुने इसका भी आधार हो जाएगा हमारा डीबी, आधार इसका डीबी और ऊंचाई इसका सेम टू सेम रहेगा ई एफ, खाली आधार इसका चेंज होगा, दोनों का ऊंचाई एक ही रहेगा क्योंकि त्रिभुज हमारा मिलता जुलता है। तो अब हम क्या करेंगे, दोनों को एक साथ हम कर देंगे, यानी त्रिभुज एडी का क्षेत्रफल बटे में त्रिभुज डीबी का क्षेत्रफल बराबर में एक बटे दो गुने एडी गुने ई एफ और एक बटे दो गुने डीबी गुने ई एफ कर देंगे। क्लियर। अब यहाँ से हम क्या करेंगे, इसीलिए हम ये डी यहाँ जो देख रहे हैं ई एफ से ई एफ को काट देंगे, हमारा वन बटे टू से वन बटे टू भी कट जाएगा, बचेगा एडी बटे डीबी। यानी इसीलिए हम क्या करेंगे, त्रिभुज एडी का क्षेत्रफल बटे में डीबी का क्षेत्रफल बराबर क्या आ गया, एडी बटे डीबी, ये हमारा समीकरण एक हो गया, ठीक है। अब फिर हम त्रिभुज एडीई और त्रिभुज ईसीडी में चलेंगे, बाकी जो बच गया एडीई और क्या कर रहा है एडीई में, उसके बाद जो है ईसीडी में चलना है। तो एडीई में तो हम ऊपर भी चले थे एडीई में, ठीक है ना, एडीई में चले थे, उसके बाद हमको चलना है ईसीडी में, तो ईसीडी में इस तरह से चलना है हमको फिर, ठीक है ना, इस तरह से चलना है। क्लियर। आप घबराइए नहीं, फिगर को हम साफ कर देंगे, पीडीएफ आपको मिल जाएगा, बशर्ते आपको नीचे कमेंट करना पड़ेगा, वीडियो के नीचे आपको कमेंट करके वीडियो को लाइक करना पड़ेगा, अपने कम से कम 10 दोस्तों को शेयर करना पड़ेगा, उसके बाद आपको जो है व्हाट्सएप पर मैसेज करना पड़ेगा, ठीक है। हमें सब मालूम चल जाता है, अगर आप नहीं शेयर करेंगे, नहीं कमेंट करेंगे तो आप कितना भी चिल्लाएंगे आपको पीडीएफ नहीं मिलेगा, ठीक है। पीडीएफ चाहते हैं तो आपको कमेंट करना पड़ेगा। चलिए तो हम इस तरह से इसमें चलेंगे, ठीक है।
तो अब हम क्या करेंगे, एडी और ईसीडी में चला है तो इसमें एडी का क्षेत्रफल हमको ज्ञात करना है, तो एक बटे दो गुने आधार होता है, तो आधार हो जाएगा हमारा ए और ऊंचाई हो जाएगा इस तरह से, इसमें क्या हो जाएगा ऊंचाई, इसमें ऊंचाई हो जाएगा डीजी, ठीक है, इसमें क्या हो जाएगा डीजी हो जाएगा। पहले वाले में ऊंचाई क्या था, ईएफ था, इसमें डीजी हो जाएगा ऊंचाई, और दोनों का ऊंचाई समान रहता है, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा डीजी होगा। फिर उसी तरह से ईसीडी का क्षेत्रफल ज्ञात करेंगे तो एक बटे दो गुने ईसी हो जाएगा हमारा, इसमें ऊंचाई डीजी रहेगा। फिर हम दोनों को एक दूसरे के बराबर करेंगे, त्रिभुज एडी का क्षेत्रफल बटे में ईसीडी का क्षेत्रफल, तो इसमें क्या हो जाएगा एक बटे दो गुने ए गुने डीजी और एक बटे दो गुने ईसी गुने डीजी, तो डीजी से डीजी हमारा कट जाएगा। उसी तरह से एक बटे दो से एक बटे दो कट जाएगा, यानी ए बटे ईसी। इस तरह से एडी का क्षेत्रफल बटे में ईसीडी का क्षेत्रफल बराबर क्या हो गया, ए बटे ईसी हो गया, ठीक है। ए बटे ईसी, अब इसको समीकरण दो मान लिया, समीकरण एक और दो से एडी बटे डीबी बराबर में ए बटे ईसी, हमको सीध यही करना था, तो लिखेंगे यहाँ पर लास्ट में लिख देंगे सीध हुआ, ठीक है। क्या कर देंगे, लिख देंगे सीध हुआ, क्या कर देंगे, सीध हुआ, ठीक है। यानी जब हम इसको एक दूसरे के बराबर करेंगे, समीकरण एक और दो को एक दूसरे के बराबर करेंगे, तो हमारा बगल वाला मान देख रहे हैं ए बटे ईसी है और इधर क्या निकला हुआ है तो एडी बटे डीबी है, तो समीकरण एक और दो से एक दूसरे के बराबर हो जाएगा। हमको यही सीध करना था, एडी बटे डीबी बराबर ए बटे ईसी। तो हम एक बार और हम इसको रिवीजन करा देते हैं थोड़ा सा छोड़ करके, ठीक है। जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पर हमारा थ्योरम था, ठीक है, थ्योरम का कथन, यहाँ पर फिगर था, फिगर को हम यहाँ से बढ़िया से डिफाइन कर देते हैं थोड़ा, ताकि आप लोग जो है समझ सके। इसको हम हटा दिए, देख लिए फिगर आपको साफ दिख रहा होगा। उसके बाद दिया हुआ जो चीज हमने लिख दिया था, ठीक है। उसके बाद सीध क्या करना था, एडी बटे डीबी बराबर ए बटे सी, इसको भी हमने यहाँ पर बता दिया था। रचना में क्या करना है उसको भी मैंने यहाँ पर लिख दिया। उत्पत्ति क्या है उसको भी मैंने यहाँ पर बता दिया है। उसके बाद जो है यहाँ पर जो मतलब त्रिभुज में चलते हैं उसके बारे में हम यहाँ पर चले हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम त्रिभुज एडी और डीबी में आए थे, उसके बाद जो है हम यहाँ पर आप देख सकते हैं सबको हम साफ कर देते हैं, आपको आपको जो है बढ़िया से दिखाई दे, ठीक है। सबसे पहले हम क्या चले थे, त्रिभुज एडी में, उसके बाद डीबी में चले थे, ठीक है। इस तरह से हमारा डिफाइन हो गया था। अब उसके बाद हम एडी और ईसीडी में चले थे, ठीक है। उसके बाद ये भी हमारा डिफाइन हो गया था, समीकरण एक और दो से डायरेक्ट हमारा सीध हो गया, ठीक है। तो चलिए अब हम आपको थ्योरम नंबर दो बताते हैं। थ्योरम नंबर दो इसका विलोम है, इसीलिए इसको बढ़िया से आप लोग समझिएगा, ठीक है। बढ़िया से आपको बढ़िया मतलब देखना है, क्योंकि पांच नंबर का सवाल है, आपको मैथ में पांच नंबर दिलाएगा। थ्योरम नंबर दो का यदि कोई रेखा किसी त्रिभुज की दो भुजाओं को समान अनुपात में विभाजित करती है करती हो तो यह रेखा तीसरी भुजा के समांतर होती है। चलिए फिगर हमारा वही रहेगा, ये जो हमारा लाइन रहता है वो डॉट डॉट दोनों में रहता है, आप लोग डॉट डॉट कर लीजिएगा। अगर आपके पास किताब होगा, भारतीय बनाया कोई भी बोर्ड का किताब होगा, तो फिगर एक तरह से हम आपको बना करके फिर से बता देते हैं। दोनों फिगर में आपको इसी तरह से बनाना है। यहाँ से होगा, यहाँ से जो हमारा जो रहता है फिगर बनता है वो थोड़ा डॉट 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 रहता है, ठीक है। ये डॉट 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 तो ऊपर में ही, इधर से भी डॉट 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 रहता है, ठीक है। यहाँ पर हमारा कोण बनता है, वो कोण आपको बना लेना है। इसमें भी आपको डॉट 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 ही करना है, ठीक है। आपके बुक में किताब दिया होगा, इसी तरह से आपको भी इसमें भी डॉट डॉट करना है, ठीक है। उसके बाद आपको जो यहाँ पर ए बी सी डी, ठीक है, ई, और इस तरह से यहाँ पर हो जाएगा हमारा एफ, यहाँ से जी। यहाँ एफ और जी की जगह बहुत जगह पर आपको देखने को मिलेगा एम और एन, तो आप घबराइएगा नहीं, जहां जहां एम होगा वहां पर एफ रख लेंगे, जहां जहां जी होगा वहां पर एन रख लेंगे। दिया हुआ है कि माना कि रेखा डीई त्रिभुज एबीसी की भुजा एबी और एसी को क्रमशः बिंदु डी और ई पर इस प्रकार मिल, मिलाती है, यानी मिलाती यहाँ पर होगा कि एडी बटे डीबी, ठीक है ना, कि क्या हो जाता है एडी बटे डीबी बराबर में ए बटे ईसी हो जाता है। सिद्ध क्या करना है, डीई जो है समांतर है बीसी, theorem 2 है, इसका विलोम thels pramey का, उसमें सिद्ध करना है कि डीई समांतर है बीसी। रचना क्या है, तो बीई और सीडी को मिलाया तथा डीजी जो है लंब है एसी एवं ईएफ जो है लंब ए बी खींच लिया, ठीक है। उत्पत्ति में त्रिभुज ईएडी का क्षेत्रफल बराबर में हो जाएगा एक बटे दो गुने एडी गुने ईएफ, ठीक है। तो हमको यहाँ पर जो है उत्पत्ति में मतलब जो होता है हम थ्योरम में चलते हैं, मतलब एक तरह से त्रिभुज होता है, तो त्रिभुज में चलते हैं तो त्रिभुज ईएडी का क्षेत्रफल हो जाएगा एक बटे दो गुने एडी गुने ईएफ, जैसा कि आप फिगर में देख रहे हैं ईएफ होता है, ठीक है ना। तो हम इस फिगर को थोड़ा हम यहाँ पर बना दें ताकि आपको बढ़िया से समझ में आ जाए, ठीक है ना, कि हाँ क्या क्या करना पड़ता है, ठीक है ना। एक बार हम बढ़िया से इसको समझा दें, एक बार फिगर को हम यहाँ पर भी ड्रॉ कर देते हैं। देखिए फिगर जो है ना, फिगर से ही आपको समझ में आएगा ना, फिगर अगर आप नहीं ड्रॉ करेंगे तो फिगर से आपको समझ में नहीं आएगा। ये हो गया हमारा ए, ये हो गया बी, ये हो गया सी, ये हो गया डी, ठीक है, ये हो गया ई, ठीक है, ये हो गया एफ और ई हो गया हमारा जी, ठीक है। तो इसमें कह रहा है कि ई ए डी का क्षेत्रफल, मतलब ई ए डी, तो ई हो गया ई, ठीक है ना, ई हो गया, ए हो गया और डी हो गया, यानी ई ए डी का क्षेत्रफल चलना है। तो एक बटे दो गुने ए डी हमारा आधार हो गया और ई एफ हमारा जो है ऊंचाई हो जाएगा, जैसे पहले थ्योरम में किए थे। फिर उसी तरह से ई डी बी का क्षेत्रफल ज्ञात करना होगा, तो ई डी बी एक तरह से हम चले तो उसमें भी सेम टू सेम हमको चलना है, एक बटे दो गुने डी बी और उसी तरह से हम क्या हो जाएगा ई एफ भी इसका ऊंचाई हो जाएगा। उसी तरह से हम एक दूसरे को बराबर करेंगे तो एक बटे दो गुने आधार गुने ऊंचाई हो जाएगा और ये दोनों के एक, एक, दूसरे, एक त्रिभुज को दूसरे त्रिभुज के बटे में करेंगे तो एक बटे दो से एक बटे दो कट जाएगा, ई एफ से ई एफ कट जाएगा, बचेगा ए डी बटे डी बी। यानी same to same Thales Pramey का theorem 1 जैसे होता है उसी तरह से आपको इसको भी करना है। उसी तरह से फिर हम ई ए डी में चलेंगे तो एक बटे दो गुने ए ई हो जाएगा और डी जी हो जाएगा। उसी तरह से डी ई सी का क्षेत्रफल करेंगे तो ई सी हो जाएगा, डी जी हो जाएगा। जैसे ई ए डी का क्षेत्रफल अगर हमको ज्ञात करना होगा तो, तो वही रहेगा एक बटे दो गुने ए ई और इसमें ऊंचाई जो हो जाएगा डी जी हो जाएगा, उसमें ऊंचाई ई एफ था इसमें डी जी हो जाएगा। उसी तरह से डी सी का क्षेत्रफल करेंगे तो एक बटे दो गुने ई सी तो होगा ही, ठीक है ना, ई सी होगा और उसके बाद इसमें भी ऊंचाई हो जाएगा डी जी हो जाएगा। यानी जब हम एक बार त्रिभुज में चले तो उसमें हमारा ऊंचाई जो हो जाए एक बार में ई एफ रहेगा दोनों थ्योर दोनों त्रिभुज में, अब फिर अगले त्रिभुज में चलेंगे तो उसमें ऊंचाई रहेगा डी जी, ठीक है। अब हम इस, इसको भी इसी तरह से डिफाइन करेंगे, बटा में करेंगे ई ए डी का क्षेत्रफल बटे में डी ई सी का क्षेत्रफल, तो डी जी से हमारा डी जी कट जाएगा, एक बटे दो से एक बटे दो कट जाएगा, ए बटे ई सी हो जाएगा। यानी त्रिभुज ए डी का क्षेत्रफल क्या हो जाएगा ए बटे ई सी। ये समीकरण दो हो गया और समीकरण एक हो गया। हम क्या करेंगे, चूंकि दिया हुआ है लिख देंगे, चूंकि दिया हुआ है चूंकि का साइन आप लिखना चाहते हो तो ऐसे भी लिख सकते हैं। चूंकि दिया हुआ है कि एडी बटे डी बी बराबर में ए बटे ई सी, ठीक है ना। इसीलिए समीकरण एक और दो से ई डी का क्षेत्रफल बटे में ईडीबी का क्षेत्रफल जो है ई डी का क्षेत्रफल बटे में डी सी का क्षेत्रफल बराबर हो जाएगा। जब त्रिभुज का क्षेत्रफल दो त्रिभुज का क्षेत्रफल बटा में होकर के अगले दो त्रिभुज के क्षेत्रफल बटा में बराबर हो जाता है, इसका मतलब होता है थ्योरम का रूल होता है कि, कि समांतर उसमें यानी कि डीई जो है उसमें समांतर है, यानी बीच में जो रेखा खींचा गया है डीई वो बीसी के समांतर होगा, इसका मतलब ही तभी होगा जाकर के वो होगा, इसलिए अतः डीई जो है समांतर हो गया बीसी सिद्ध हुआ। और इसी तरह से हम इसको theorem 1 और थ्योरम 2 कहते हैं। आपको व्हाट्सएप नंबर देना है तो double eight seven three two one zero seven और वन थ्री पर आपको मैसेज करना पड़ेगा। इसका पीडीएफ आपको मिल जाएगा दोनों थ्योरम का, बहुत इजी तरीके से आप इसको समझ सकते हैं। पीडीएफ लेने के लिए आपको इस वीडियो के नीचे कमेंट करना पड़ेगा, लाइक करना पड़ेगा, कम से कम दस दोस्तों को शेयर करना पड़ेगा और इस चैनल को तो सब्सक्राइब कर ही लीजिए, बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिएगा। चलिए मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ फिर से एक नए वीडियो में।